नमस्कार दोस्तों, Railpath चैनल पे फिर से एक नए वीडियो के साथ आपका स्वागत है। मैं आपका दोस्त प्रवीण सर और आज डिस्कस करेंगे 11 फरवरी 2024 को समस्तीपुर डिवीजन में je pway का एग्जाम हुआ था, उसी क्वेश्चन एनालिसिस के बारे में। तो दोस्तों, ये 2024 का je pway का ये फर्स्ट एग्जाम है और ये काफ़ी अलग तरीके से लिया गया है, तो ये आपको भी जानना बहुत ही ज़रूरी है क्योंकि कहीं भी ऐसा हो सकता है। तो ये देखिए, क्वेश्चन को ए, बी और सी तीन सेट में तैयार किया गया था। एग्जाम एक ही दिन था लेकिन क्वेश्चन का सीरियल नंबर अलग-अलग था। और ये और ही बेहद ज़रूरी दोस्तों, इसमें खास बात यह था कि यह क्वेश्चन को 1 से लेकर 90 कंपलसरी सभी को बनाना था और 91 से लेकर 100 ऑप्शनल था। या तो आप 91 से 100 तक बना सकते हैं या फिर 101 से 110 तक बना सकते हैं। ये दोनों में एक ही बनाना था दोस्तों। इसके फर्स्ट पृष्ठ पे दिया गया था लेकिन वो पेपर एग्जाम सेंटर में वो ले लिया गया है। तो आप इसको एक नए तरीके से देखेंगे, ऐसा भी एग्जाम में होता है। या तो 91 से 100 बनाना है या फिर 101 से 110 तक बनाना था और 1 से 90 तक कंपलसरी सभी के लिए बनाना था। तो दोस्तों, अब मैं क्वेश्चन के ऊपर लेकर चलता हूँ। यह फर्स्ट क्वेश्चन है, ब्रॉड गेज में अधिकतम कैंट अनुमत डैश मिलीमीटर होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 75 एम एम, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। एल डब्ल्यू आर में ब्रीथिंग लेंथ को प्रभावित करने वाले कारक हैं, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा रेलखंड और जोन, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। सी एम एस क्रॉसिंग में घिसाव वास्तविक क्रॉसिंग नोज से डैश मिलीमीटर पर मापा जाता है, इसका आंसर हो जाएगा 100 मिलीमीटर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। यूएसएफडी उपकरणों को संवेदनशीलता को डैश में एक बार में मानक परीक्षण रेल टुकड़े की मदद से स्थापित किया जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतिदिन, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। कार्य जो शुरू होने के दिन के सूर्यास्त तक समाप्त यानी पूरा हो जाता है उसे किस अवधि के कार्य कहा जाता है? इसका आंसर हो जाएगा शॉर्ट अवधि, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पारंपरिक थ्रू पैकिंग में संचालन का सही क्रम है, तो इसको सजाना है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा स्क्वायरिंग, स्लेविंग, गेजिंग और पैकिंग, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा।
रेल तापमान मानचित्र में ब्रैकेट के अंदर रीडिंग इंगित करता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा वार्षिक औसत तापमान, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। गोलाई में स्टेशन डैश मीटर पर निर्धारित होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 10 मीटर पर, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। कुछ स्थानों में रेल टेबल में राइड्स और खोखले विकसित होते हैं, इसे कहा जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा कॉरिजेशन, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। क्रॉसिंग पर अधिकतम वियर की अनुमति राजधानी मार्ग पर डैश एम एम और अन्य मार्गों पर डैश एम एम है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 6 और 10, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। गडर ब्रिज के ऊपर एल डब्ल्यू आर को जारी रखते हुए रेल स्लीपर फिटिंग होनी चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा रेल फ्री टाइप, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। अगर आप भी je pway की तैयारी करते हैं या करना चाहते हैं तो je pway के लिए 2000 क्वेश्चन बैंक का पीडीएफ डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक पर टिक करके या व्हाट्सएप से संपर्क करके हिंदी या इंग्लिश में ले सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। एक गैपलेस ज्वाइंट संयुक्त में छेद के लिए ड्रिल बिट का व्यास डैश एम एम होना चाहिए, तो इसका आंसर हो जाएगा 26.5, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। लेवल क्रॉसिंग गेट पर गति अवरोधक बीच में डैश मिलीमीटर ऊंचा होता है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 125 एम एम, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। एक वक्र के आंतरिक रेल तालिका के समतल होने के कारण है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा कैंट एक्सेस, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा, कैंट की अधिकता। फैन शेप टर्नआउट में क्रॉसिंग की नाक के विपरीत न्यूनतम विंग रेल की निकासी डैश एम एम है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 41, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। 100 किलोमीटर प्रति घंटे से अधिक और 110 किलोमीटर प्रति घंटे तक की गति वाले मार्गों के लिए टीआरसी द्वारा ट्रैक ज्योमेट्री रिकॉर्डिंग की आवृत्ति कितने दिनों में होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 4 महीने में एक बार, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा।
बेल्ट की पेंटिंग की जाती है तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बेल्ट के दोनों ओर तथा बेल्ट की गई सतह पर कम से कम 10 सेंटीमीटर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। L W R C W R track dash metre radius के सौ पर वक्र में नहीं बिछाया जाएगा। तो ये बीजी रूट का है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? 440, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। एल डब्ल्यू आर में बावन किलोग्राम और भारी अनुभाग में डिस्ट्रेसिंग तापमान क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा औसत रेल तापमान प्लस फाइव डिग्री सेल्सियस से औसत रेल तापमान प्लस टेन डिग्री सेल्सियस तक, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पीएससी स्लीपर में 25 एम एम उठाने के लिए इंसर्शन की संख्या है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा एक, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। वक्र में सुपर उत्थान का कार्य क्या है, यानी सुपर एलिवेशन का कार्य क्या है? तो इसका आंसर देखिए डी हो जाएगा, इनमें से सभी हो जाएगा, ऑल the above. तो ये दोनों रेल पर लोड वितरित करने के लिए, रोलिंग स्टॉक के बियर और टीयर को कम करने के लिए और यात्री को आराम प्रदान करने के लिए, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। One in eight and half point एवं क्रॉसिंग के हिल डाइवर्सेस डैश मिलीमीटर होता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा वन एट्टी थ्री, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। एल डब्ल्यू आर ट्रैक के हिस्टेरिसिस को प्रभावित करने वाले मुख्य कारक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा अनुदैर्ध्य गिट्टी प्रतिरोध, यानी कि इसका आंसर डी हो जाएगा। नए निर्माण कार्यों मौजूदा निर्माण कार्यों में परिवर्तन के लिए सीधे Railpath की बिंदु से बिंदु न्यूनतम दूरी क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तिरपन सौ एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। सी एम एस के लिए संक्षिप्त है डैश, इसका आंसर क्या हो जाएगा? कास्ट मैग्नीज स्टील क्रॉसिंग, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। डैश के कारण रेल की स्कैबिंग होती है, इसका आंसर क्या हो जाएगा? फैलिंग ऑफ द पैच और chunk of metal from the rail table, इसका आंसर ए हो जाएगा। क्रीप होता है तो क्रीप क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा रेल का अनुदैर्ध्य गति, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा।
रेल सिरों पर हैंगिंग को मापने के लिए किस उपकरण का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा नायलॉन कार्ड, दिशा सूचक, लेवल इंस्ट्रूमेंट, यानी कि इनमें से सभी इसका आंसर हो जाएगा, यानी डी हो जाएगा। एल डब्ल्यू आर को डिस्ट्रेसिंग टेंसर द्वारा किया जा सकता है जब प्रचलित तापमान डैश होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा टी डी से कम, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। E R C M K three का टू लोड है तो यह कितना हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 850 से 1150 किलोग्राम, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। आर ओ बी की सिफारिश तब की जाती है जब एल सी गेट का टी बी यू डैश से अधिक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 1 लाख, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। लेवल क्रॉसिंग पर बैनर झंडा चेक रेल के सिरों से डैश दूरी पर प्रदान किया जाएगा। तो इसका आंसर हो जाएगा 5 मीटर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। विंग रेल प्रदान की जाती है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा क्रॉसिंग में, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। दो रेलों के आंतरिक चेहरे के बीच स्पष्ट लंबवत दूरी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रैक का गेज, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा, ट्रैक का गेज कहलाएगा। अगर आप भी je pway की तैयारी करते हैं या करना चाहते हैं तो अपनी तैयारी को बेहतर बनाने के लिए je pway previous year question papers 2023 का previous year question आप डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से या व्हाट्सएप से संपर्क करके ले सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। 20 प्लस माइनस थ्री सेकेंड के भीतर अगर स्लैग को अलग नहीं किया जाता है तो कार्रवाई की जाएगी, यानी ये जो है वेल्डिंग का है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बाहर टैप करें, यानी कि वो जो है मटेरियल को बाहर गिरा देना है, इसका आंसर बी हो जाएगा। एटी वेल्डिंग के बाद पहली ट्रेन को पास किया जाना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? धातु डालने से 30 मिनट बाद, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा।
टीएफआर प्रस्तावित किया जाना है यदि 20 प्रतिशत या अधिक नमूना आकार डैश के जी टू लोड से कम है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 400, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। बीसीएम द्वारा की गई गहरी स्क्रीनिंग साइट और मशीन द्वारा टाइम के बाद डीजीएस किया गया पर गति प्रतिबंध डैश के एम पी एच है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 40, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। ट्रैक सेंटर से फॉलिंग मार्ग को डैश एम एम पर रखा जाना चाहिए। तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा फोर टू सिक्स फाइव, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। अगर न्यू लाइन रहेगा तो इसका भी तिरपन सौ हो जाएगा। वक्रता और त्रिज्या को डिग्री के बीच का संबंध डैश है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सत्रह सौ पचास बटा आर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। वक्र में सुपर उत्थान यानी सुपर एलिवेशन का कार्य है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर देखिए उपरोक्त में से सभी हो जाएगा। दोनों रेल पर लोड वितरित करने के लिए, रोलिंग स्टॉक और बियर टीयर को कम करने के लिए, यात्री को आराम प्रदान करने के लिए। ये क्वेश्चन देखिए रिपीट हो गया है, तो इसका आंसर डी हो जाएगा। गेट पोस्ट से स्पीड ब्रेकर डैश मीटर पर उपलब्ध कराया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 20 मीटर, यानी डी हो जाएगा, इसका आंसर डी हो जाएगा। लेवल क्रॉसिंग पर चेक रेल की न्यूनतम और अधिकतम निकासी डैश एंड डैश सम होगी। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा न्यूनतम इक्यावन और मैक्सिमम संतावन, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। जिम क्रो का उपयोग डैश के लिए किया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा रेल के मोड़ को हटा दें और रेल को मोड़े, यानी कि मोड़ने के लिए या फिर टेढ़ा है तो उसको सीधा करने के लिए। ए एंड बी दोनों इसका आंसर हो जाएगा, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। वन इन ट्वेल्व फैन के आकार टर्न आउट में कितने स्लीपर होते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 96, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा।
कैंट द्वारा केंद्र प्रसारक बलों को जिस गति से संतुलित किया जाता है वह है डैश। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा संतुलन गति, यानी कि इसका आंसर ए हो जाएगा। सीएमएस क्रॉसिंग या जीव रेल के साथ जोड़ों पर अंतराल डैश एम एम होना चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? सीएमएस क्रॉसिंग पर टंक रेल का कितना होना चाहिए गैप? तो इसका हो रहा है गैप लेस, यानी कि इसका आंसर सी हो जाएगा। One in twelve F S switch साठ के जी किलोग्राम के लिए सीएमएस क्रॉसिंग की लंबाई, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा फोर थ्री फाइव जीरो, यानी इसका आंसर तैंतालीस पचास एम एम हो जाएगा, यानी डी आंसर हो जाएगा। भाग में कैल्शियम फ्लोराइड डैश आटा स्पायर का कार्य क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा स्लैग को अलग करने के लिए, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। Oiling and greasing of fish plate is done once in dash month every year. तो ये जो है फिश प्लेट को ऑयलिंग ग्रीसिंग कितने दिनों में एक बार करनी चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बारह महीने में, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। टंक रेल को चाकू की धार घोषित किया जाता है यदि शीर्ष किनारे की मोटाई डैश एम एम से कम हो जाती है तो। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा दो एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। I am R W को डैश के साथ चिन्हित किया जाएगा, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा थ्री रेड क्रॉस, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। एल डब्ल्यू आर में रख रखाव का संचालन डैश के तापमान सीमा तक सीमित होना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा टी डी प्लस टेन से टी डी माइनस थर्टी, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। यू एस एफ डी में वर्तमान अल्ट्रासोनिक प्रोब्स का उपयोग करके न्यूनतम दोष डैश आकार का पता लगाया जा सकता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा जीरो पॉइंट एट एम एम, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। ओ एम एस दो हज़ार निम्नलिखित महत्वपूर्ण पैरामीटर को मापता है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पार्श्व और ऊर्ध्वाधर त्वरण, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा।
पीआरसी का फुल फॉर्म क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? प्री स्टेट रेनफोर्ड कंक्रीट, यानी कि पूर्व प्रबलित प्रबलित कंक्रीट, यानी कि इसका आंसर सी हो जाएगा। डब्ल्यू एल बोर्ड के लिए पोस्ट को प्रत्येक डैश एम एम बैंड के काले और सफ़ेद रंग से चिन्हित किया गया, यानी इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा तीन सौ, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। डीप स्क्रीनिंग डबल लाइन पर डैश में की जाएगी, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा यातायात की दिशा के विपरीत में, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। टीएमएस को डैश के नाम से जाना जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रैक मैनेजमेंट सिस्टम, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। दो डिग्री कर्व का त्रिज्या डैश मीटर है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा आठ सौ पचहत्तर, यानी सत्रह सौ पचास को जितना डिग्री देगा उतना डिग्री से आप डिवाइड कर दीजिएगा। यूएफएसडी का टाइप क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा गैर विनाशकारी परीक्षण, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पचपन वर्ष की आयु के बाद गेटमैन का चिकित्सीय परीक्षण किया जाता है डैश वर्ष के बाद में, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा एक एक वर्ष के बाद, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। लेटरल वियर को रेल की मेज के डैश से डैश एम एम नीचे मापा जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तेरह से पंद्रह एम एम, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। टीबीयू के लिए संक्षिप्त है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ट्रेन वाहन इकाई, यानी कि ट्रेन व्हीकल यूनिट, इसका आंसर बी हो जाएगा। कीमैन को इंटायर सेक्शन का निरीक्षण करना चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रतिदिन, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। एटी वेल्डिंग प्रक्रिया में क्लोजिंग पिन की क्या भूमिका है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पिघलने के पहले वेल्डिंग भाग को पकड़ कर रखना और दूसरा एस्बेस्टस पाउडर तथा स्लैग को पकड़ कर रखना। इसका आंसर उपरोक्त में से दोनों हो जाएगा, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। Distressing in L W R C W R is required to avoid, तो डिस्ट्रेसिंग जो है किस लिए किया जाता है L W R C W R में? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? बकलिंग और फ्रैक्चर दोनों से बचने के लिए, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा।
रेल टेंसर का उपयोग रेल में होता है तो ये किस लिए होता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा स्ट्रेचिंग के लिए, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पॉइंट एंड क्रॉसिंग के लीड रेल में वर्ण यानी वर्साइन को डैश मीटर कार्ड पर मापा जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा छः मीटर पर, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। टीवीयू की गणना प्रत्येक डैश वर्ष पर की जाती है। तो इसका आंसर हो जाएगा तीन वर्ष पर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। पहियों की कोनिंग के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन गलत है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा वह व्हील फ्लेंच को टूट फूट से बढ़ाता है, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। पॉइंट्स एंड क्रॉसिंग के नवीकरण के लिए डैश मशीन उपयोग में लाया जाता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा टी ट्वेंटी एट, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। वृत्तीय गोलाई में डैश और डैश तथा पूरी मात्रा में होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा वर्साइन और बाह्य उत्थान, यानी कि वर्साइन और सुपर एलिवेशन, इसका आंसर बी हो जाएगा। उपगिट्टी की मोटाई डैश से कम नहीं होनी चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 150 एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। ट्रांजिशन कर्व गोलाई के डैश में अवस्थित होना चाहिए। तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर हो जाएगा दोनों छोर पर, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। एक पेट्रोल मैन को एक दिन में कितने किलोमीटर से ज़्यादा नहीं चलना चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ट्वेंटी किलोमीटर, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। हाइट गेज गेट पोस्ट से डैश मीटर की दूरी पर होना चाहिए। तो इसका आंसर हो जाएगा आठ मीटर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। टीआरसी के द्वारा एक ब्लॉक में डैश लंबाई ट्रैक के पैरामीटर दर्ज किए जाते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा 200 मीटर, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। बीसीएम के निचली स्क्रीन का माप डैश एम एम होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा छत्तीस एम एम, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। ब्रीथिंग की लंबाई डैश में नहीं होनी चाहिए। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा लेवल क्रॉसिंग में, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा।
डब्ल्यू एल बोर्ड गेट के डैश मीटर पर लगाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा 600 मीटर पे, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। टी क्यू आई क्या है? तो टी क्यू आई का आंसर हो जाएगा ट्रैक क्वालिटी इंडेक्स, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। करंट के परिवर्तन की अनुमेय दर है डैश, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पैंतीस एम एम प्रति सेकंड, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। वी एफ आर के portal crane loading unloading dash के द्वारा होती है, तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा टर्न टेबल, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। लीड रेल में दो लगातार स्टेशनों पर वर्षायन का अंतर डैश मिलीमीटर से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा चार मिलीमीटर, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। मिट्टी की प्रकृति किसके कारण पानी अंदर चला जाता है, इसे कहा जाता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा प्रवेशता, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। गुड्स साइडिंग में प्लेटफॉर्म की ऊंचाई है डैश एम एम, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा एक हज़ार पैंसठ एम एम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। क्या मिट्टी की अपर्याप्त गहराई ट्रैक के रख रखाव को प्रभावित कर सकती है?
गिट्टी।
तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा हाँ, फॉर्मेशन पर दबाव बढ़ेगा, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। इलास्टिक रेल क्लिप के टू लोड के माप के लिए नमूना आकार, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा प्रत्येक सौ स्लीपर पर एक प्रतिशत ई आर सी का यादृच्छिक रूप से, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। निकटवर्ती ट्रैक केंद्र से माल या यात्री को ले जाने वाले प्लेटफॉर्म की न्यूनतम क्षैतिज दूरी क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा सोलह सौ सत्तर एम एम, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। डाक टिकट भारत में पेश किए गए थे, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा लॉर्ड डलहौजी के द्वारा, यानी इसका आंसर ए हो जाएगा। बालों में निम्नलिखित में से कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा कैरोटीन, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा।
प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा गोदावरी, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। ठोस से गैस में रूपांतरण की प्रक्रिया को कहा जाता है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? सब्लिमेशन, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। निम्नलिखित में से किसे मास्टर ग्रंथि कहा जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा पीयूष ग्रंथि, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। औसत वेतन पर छुट्टी का अधिकतम नकदीकरण, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तीन सौ दिन, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। हवा का बुलबुला तरल पदार्थ के कारण ऊपर उठता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा चिपचिपाहट और ब्यासी, इसका आंसर बी हो जाएगा। किस अवधि के भीतर पितृत्व अवकाश दिया जा सकता है? तो इसका आंसर क्या होगा? तो इसका आंसर हो जाएगा छः महीने के भीतर, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। एक कंप्यूटर बूथ नहीं कर सकता है यदि इसमें डैश नहीं हो तो, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ऑपरेटिंग सिस्टम, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। निम्न में से किस विटामिन को टोकोफेरॉल के नाम से जाना जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन ई, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। क क्षेत्र में स्थित केंद्र सरकार के कार्यालय में क क्षेत्र में स्थित राज्य सरकार के कार्यालय को हिंदी में मूल पत्राचार का लक्ष्य क्या है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सौ प्रतिशत, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। राजभाषा कार्यान्वयन के लिए राजभाषा लक्ष्यों के अनुपालन हेतु प्रतिवर्ष एक वार्षिक कार्यक्रम जारी किया जाता है, इसे किस मंत्रालय के द्वारा किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा गृह मंत्रालय, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। धारा तीन के तीन के अंतर्गत जारी किए जाने वाले कागजातों को हिंदी अंग्रेजी दोनों भाषाओं में जारी करने का उत्तरदायित्व किसका है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा कागजात पर हस्ताक्षर करने वाले अधिकारी का, यानी इसका आंसर डी हो जाएगा। राजभाषा पखवाड़े का आयोजन किस माह में किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा सितंबर में, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। railway बोर्ड द्वारा काव्य लेखन के लिए कौन सा पुरस्कार प्रदान किया जाता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा मैथिली शरण गुप्त, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा।
राजभाषा नियम 1976 के संदर्भ में भाषिक क्षेत्र के हिसाब से दमन और द्वीप समूह किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा ख क्षेत्र के अंतर्गत, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। राजभाषा नियम 1976 के अनुसार रजिस्टरों के प्रविष्टियां किस भाषाओं में दी जानी चाहिए? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा हिंदी भाषा में, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। राजभाषा नियम 1976 के नियम पाँच के अंतर्गत क्या प्रावधान है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा मूल हिंदी में प्राप्त पत्रों का उत्तर हिंदी में ही देना, इसका आंसर बी हो जाएगा। संसदीय राजभाषा समिति में कुल कितने सदस्य होते हैं? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा तीस, यानी इसका आंसर सी हो जाएगा। भारतीय संविधान की अष्टम अनुसूची में कितने भाषाएं शामिल है? तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? तो इसका आंसर हो जाएगा बाईस, यानी इसका आंसर बी हो जाएगा। आशा करता हूं दोस्तों आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल नोटिफिकेशन ऑन करें और अगर कोई क्वेश्चन में आपको डाउट लगे तो आप कमेंट करें, जिससे उस क्वेश्चन को फिर से सुधार कर आंसर कमेंट बॉक्स में दे दिया जाएगा।